Assalamualaikum everyone, this is me Ayesha Ibrahim. Welcome to my YouTube channel. आज का जो हमारा लेक्चर है इसमें हम discuss करेंगे Society और इसके कुछ टाइप्स को। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं Introduction Of Society. जब भी हम sociology को डिफ़ाइन करते हैं तो sociology की जो फ़र्स्ट डेफिनेशन हमारे माइंड में आती है वो यही है कि sociology is the scientific study of society. तो यानी sociology के कॉन्सेप्ट को समझने के लिए आपको Society का पता होना चाहिए कि Society बेसिकली है क्या। ये जो टर्म Society है ये एक लैटिन वर्ड सोशिया से डिराइव किया गया टर्म है जिसका मतलब है कंपेनियनशिप और फ्रेंडशिप। हमारी जो Society है इसका मेन कंपोनेंट या जो बेसिक यूनिट है वो है इंडिविजुअल। जब कुछ इंडिविजुअल मिलते हैं वो आपस में इंटरेक्ट करते हैं तो सोशल ग्रुप्स बनते हैं, और जब डिफरेंट सोशल ग्रुप्स मिलते हैं उनका इंटरेक्शन होता है तो हम कह सकते हैं कि एक Society बनती है। सिंपल वर्ड्स में अगर हम Society को डिफ़ाइन करें तो Society क्या है? It consist of people who share a territory, who interact with each other and who share a culture. Society क्या है? लोगों का एक ऐसा मजमुआ है जो कि सेम टेरिटरी शेयर करते हैं, यानी वो एक जगह पर रहते हैं, एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करते हैं और उनके दरमियान कॉमन कल्चर एग्जिस्ट करता है। इसको हम कहते हैं Society. फंक्शनलिज्म के मुताबिक Society क्या है? Society डिफरेंट पार्ट्स से मिलकर बनती है और जितने भी पार्ट्स हैं वो सारे इंटरकनेक्टेड होते हैं, यानी वो सारे पार्ट्स मिलजुल कर काम कर रहे होते हैं और इसी वजह से Society का जो फंक्शन है, जो स्ट्रक्चर है वो मेंटेन रहता है और Society स्मूथली रन करती है। Then next है definition of society. First definition के मुताबिक society is a web of social relationship. Society जो है एक जाल है सोशल रिलेशनशिप्स का। और सेकंड डेफिनेशन के मुताबिक society is not a group of people, it is a system of relationship that exist between individual of the group. Society सिर्फ लोगों का एक मजमुआ नहीं है, ग्रुप नहीं है, बल्कि ये एक रिलेशनशिप का सिस्टम है जो कि ग्रुप्स में जो इंडिविजुअल हैं उनके दरमियान एग्जिस्ट करता है। Then next है elements of society. Elements of society में मतलब कौन कौन से एलिमेंट्स होते हैं जो कि Society को बनाने में मदद देते हैं। सबसे पहले यह कि लार्ज नंबर ऑफ़ पीपल, किसी भी Society को बनाने के लिए ज़रूरी है कि वहाँ लार्ज नंबर ऑफ़ पीपल हों, यानी ये नहीं कि दस बारह लोग होंगे तो वो एक Society बन गई, ऐसा नहीं होता। वो एक ग्रुप होता है। जब बहुत सारे ग्रुप्स इकट्ठे हो जाते हैं तब हम कहते हैं कि ये Society है। जैसे पाकिस्तानी Society, इंडियन Society, तो इन सोसाइटीज़ में लाखों करोड़ों की तादाद में अवाम है। तो यानी जब बहुत सारे लोग इकट्ठे होते हैं तब Society बनती है। पहली शर्त इससे क्या है कि बहुत सारे लोगों का होना ज़रूरी है। दूसरा, लिविंग टुगेदर, ज़रूरी है कि वो इकट्ठे रहते हों, मतलब ये नहीं कि एक पाकिस्तान में रह रहा है बंदा तो दूसरा बांग्लादेश में, तीसरा कहीं और, तो वो सारे मिलके एक Society, ऐसा नहीं होता। Society बनाने के लिए ज़रूरी है कि सेम टेरिटरी हो, लोग एक जगह पर रह रहे हों।
थर्ड, स्पेसिफिक ज्योग्राफिकल एरिया, जैसे हमने बात की कि जो पाकिस्तान की बाउंड्रीज़ में रह रहे होंगे हम उनको पाकिस्तानी Society का हिस्सा कंसिडर करेंगे, जो इंडिया में रह रहे होंगे वो इंडियन Society का हिस्सा होंगे। तो स्पेशल ज्योग्राफिकल एरिया होना ज़रूरी है। फोर्थ पॉइंट है हैविंग अ कॉमन कल्चर, उनके दरमियान कॉमन कल्चर होना ज़रूरी है। देन फिफ्थ पॉइंट है फीलिंग्स ऑफ एसोसिएशन, उनके दरमियान एक अटैचमेंट हो, एक फीलिंग ऑफ एसोसिएशन का होना ज़रूरी है। तो ये पांच एलिमेंट्स हैं जो कि Society को बनाते हैं और हम इसको डेफिनेशन में भी लिख सकते हैं कि Society क्या है। Large number of people living together and having a specific geographical area, having a common culture and having a sense of association या feeling of association, ये है Society. तो ये कुछ इसके एलिमेंट्स थे। इसको हम इंग्रेडिएंट्स ऑफ Society भी बोल सकते हैं। देन नेक्स्ट है types of societies. वैसे तो सोसाइटीज़ की बहुत ज़्यादा टाइप्स होती हैं, लेकिन जो एंथ्रोपोलॉजिस्ट और सोशियोलॉजिस्ट ने डिफ़ाइन की हैं वो ये Six टाइप्स हैं और मेन छः यही टाइप्स हैं जिनको आज हम discuss करेंगे। फर्स्ट है hunting and gathering societies, second है पेस्टोरल सोसाइटीज़, थर्ड है horticulture societies, fourth one is agricultural societies and the fifth one is industrial societies और लास्ट पे है पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटीज़। तो वन बाय वन हम इनको discuss करते हैं। फर्स्ट है hunting and gathering society. Hunting और गैदरिंग Society जो है ये most primitive form of society है, यानी ये अर्लीस्ट फॉर्म ऑफ Society है। सबसे पहली जो Society बनी थी वो हंटिंग और गैदरिंग Society ही थी। ये स्मॉल सोसाइटीज़ थी और यहाँ नोमैडिक लाइफस्टाइल था। नोमैडिक लाइफस्टाइल ये होता है कि जहाँ लोग मूव करते रहते हैं वक्त के साथ साथ, मतलब उनको एक जगह से खुराक मिल रही है, उन्होंने वहाँ से ली, वहाँ ख़त्म हो गई तो वो कहीं और मूव कर लेंगे, मतलब वो परमानेंट एक जगह पर नहीं रहते बल्कि वो मूव करते रहते हैं। तो यहाँ नोमैडिक लाइफस्टाइल था, मतलब लोग जो है वो एक जगह से दूस-, दूसरी जगह मूव करते रहते थे। हंटिंग और गैदरिंग के नाम से ही समझ आ रही है कि यहाँ जानवरों को हंट किया जाता था और फूड को गैदर किया जाता था, मतलब फ्रूट्स और वेजिटेबल्स वगैरह को। देखें, सर्वाइवल के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है फूड। जब तक आपको खुराक मिलेगी आप ज़िंदा रह सकते हो, जब आपकी फ़ूड आपके पास नहीं है तो आपका सर्वाइवल बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो हंटिंग और गैदरिंग सोसाइटीज़ में लोगों का सर्वाइवल कैसे मुमकिन था कि वो जानवरों का शिकार करते थे और फूड को यानी वेजिटेबल्स और जो फल सब्जियां वगैरह होती थी उनको इकट्ठा करते थे और इस तरह से वो अपना गुज़र बसर करते थे। यहाँ पर जो प्राइमरी उनका इंस्टीट्यूशन था वो फैमिली ही था, स्मॉल फैमिलीज़ होती थी यहाँ पर। इसके अलावा यहाँ कोई इंस्टीट्यूशन डेवलप नहीं था। ये सोसाइटीज़ जो थी स्मॉल थी जैसे हमने पहले कहा, और यहाँ पे लेस देन फिफ्टी मेंबर्स होते थे। इसके अलावा यहाँ पर इक्वल डिवीज़न ऑफ लेबर होती थी, मतलब मेल का काम क्या होता था कि वो बाहर निकलते थे और वो हंटिंग करते थे, और फीमेल का काम क्या होता था कि वो गैदरर्स होती थी, वो जो है वो फूड को गैदर करती थी, जितनी भी वेजिटेबल्स और फ्रूट्स वगैरह आसपास से मिलते थे उनको इकट्ठा करती थी। तो ये हंटिंग और गैदरिंग सोसाइटीज़ थी।
सेकेंड Society है पेस्टोरल Society. पेस्टोरल सोसाइटीज़ जो हैं ये बारह हज़ार साल पहले ये सोसाइटीज़ एग्जिस्ट करती थी। यहाँ पर क्रॉप्स का कोई कॉन्सेप्ट नहीं था। अक्सर जो है वो इकट्ठी पढ़ाई जाती हैं पेस्टोरल सोसाइटीज़ और हॉर्टिकल्चर। तो पेस्टोरल सोसाइटीज़ में क्रॉप्स की वो नहीं थी, मतलब कल्टीवेशन नहीं थी। यहाँ पर सिर्फ डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स था। यहाँ पर जानवरों को ब्रीड करवाया जाता था और जानवरों पर ही लोगों का सर्वाइवल मुमकिन था। ये वाली जो सोसाइटीज़ हैं ये आज भी नॉर्थ अफ्रीका डेजर्ट में जो है वो एग्जिस्ट करती हैं। यहाँ पर कुछ इस तरह से होता था कि लोगों का पहले था नोमैडिक लाइफस्टाइल, उन्होंने खा पी लिया, हंट कर लिया और इस तरह से। फिर उन्होंने सोचा कि इस तरह तो ये जानवर भी ख़त्म हो जाएंगे और ये जो है फूड भी ख़त्म हो जाएगी, तो हमारा सर्वाइवल कैसे मुमकिन होगा। फिर उन्होंने ना जानवरों को रखना शुरू कर दिया, मतलब पालना शुरू कर दिया और उनकी ब्रीडिंग करवाई। दो से जानवर चार हुए, चार से छः, छः से आठ, इस तरह से जानवरों की तादाद में इजाफ़ा होने लगा और उन्हीं जानवरों से वो गोश्त भी हासिल करते थे और दूध वगैरह भी हासिल करते थे। तो इस तरह से इस Society में उनका सर्वाइवल मुमकिन हुआ, यानी कि जानवरों पर उनकी सर्वाइवल थी यहाँ पर। द नेक्स्ट Society है हॉर्टिकल्चर Society. हॉर्टिकल्चर Society में बेसिकली ये था कि सब्जियां और जो फ्रूट्स थे वो कल्टीवेट किए जाने लगे थे, लेकिन विदाउट टूल्स। हॉर्टिकल्चर सोसाइटीज़ में लोग क्या करते थे कि पहले उन्होंने जो है वो जानवरों को रखना शुरू किया, फिर उसके बाद उन्होंने देखा कि मतलब फ्रूट्स और वेजिटेबल्स वगैरह भी जिस हिसाब से वो खा रहे थे वो ख़त्म हो रही थी। तो उन्होंने ये चीज़ ऑब्ज़र्व की कि जहाँ पर बीज गिरता है वहीं पर जो है वो दरख्त निकल आता है या वो फूड ग्रो होना शुरू हो जाती है। तो उन्होंने वो जो बीज वगैरह थे फलों सब्जियों के, उनको अपने ही घरों के आसपास उगाना शुरू कर दिया और वो आहिस्ता आहिस्ता फिर ग्रो होती थी, यानी इंडिविजुअल लेवल पर लोगों ने अपनी फ़ूड को यहाँ पे ग्रो करना शुरू कर दिया था। यहाँ कोई टूल्स वगैरह नहीं थे जो उनको मतलब बड़े पैमाने पर फ्रूट प्रोवाइड करें, उनका अपना गुजर बसर होता था, यानी वो वेजिटेबल्स, प्लांट्स और फ्रूट्स वगैरह को कल्टीवेट कर लेते थे। इसके अलावा यहाँ पर भी नोमैडिक लाइफस्टाइल था, मतलब जहाँ पे फेवरेबल क्लाइमेट होता था वहाँ पर वो जाकर रहना शुरू कर देते थे और वहाँ पे वो क्रॉप्स वगैरह को ग्रो करते थे। तो उनका जो लाइफस्टाइल था वो नोमैडिक था, वो मोबाइल थे, मतलब एक जगह से दूसरी जगह मूव करते रहते थे। और इस जो Society थी यहाँ पे रिलीजन और गवर्नमेंट वगैरह के जो डिपार्टमेंट थे वो बनना शुरू हो गए थे। देन नेक्स्ट है society agrarian society. Agrarian society को हम एग्रीकल्चरल Society भी बोलते हैं। यहाँ पर टेक्नोलॉजी आ गई थी, यानी पहले क्या था हॉर्टिकल्चर सोसाइटीज़ में ये था कि हम कल्टीवेशन तो करते थे लेकिन छोटे पैमाने पे करते थे और वो विदाउट टूल्स और विदाउट टेक्नोलॉजी होता था और छोटे पैमाने पर ही थोड़ी तादाद में उनके पास फूड गैदरिंग होती थी। यहाँ पर क्या होता था कि उन्होंने टेक्नोलॉजी को यूज़ करना शुरू कर दिया। यहाँ पे फूड जो है वो ज़्यादा उगाई जाने लगी थी। यहाँ पर डिफरेंट टूल्स वगैरह आ गए जिन्होंने उनकी जो प्रोडक्शन है फूड की उसको ज़्यादा ग्रो करने में हेल्प किया।
यहाँ पर इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट क्रॉप्स थी, मेज़, कॉर्न, वीट वगैरह, इस इनकी भी कल्टीवेशन स्टार्ट हो गई थी। डिफरेंट फर्टिलाइज़र्स, केमिकल्स वगैरह आ गए थे, जिसकी वजह से फूड की प्रोडक्शन में इजाफ़ा हुआ था। और इसको हम डॉन ऑफ सिविलाइजेशन भी बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है वो सिटीज़ डेवलप होना शुरू हो गए थे। लोगों ने परमानेंट सेटलमेंट अपनी बना ली थी, फिर वो टाउन्स बनना शुरू हो गए इस परमानेंट सेटलमेंट से, और फिर वो टाउन्स जो हैं वो सिटीज़ में कन्वर्ट होना शुरू हो गए। और इसके अलावा यहाँ पर आर्ट, म्यूज़िक, पोइट्री, क्राफ्टिंग वगैरह इस तरह के जो चीज़ें थी वो शुरू हो गई थी। और यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ये जैसे हमारी रूरल थी ना सोसाइटीज़, वो थी प्रॉपर, लाइक वहाँ पर डिवीज़न ऑफ लेबर भी है, वहाँ पर ज़्यादा अमाउंट में फूड प्रोड्यूस हो रही है, ना सिर्फ अपने लिए बल्कि दूसरों के लिए भी पैदा की जाती थी फूड इस स्टेज में। Then next है इंडस्ट्रियल Society. इंडस्ट्रियल Society जो है ये इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जो कि एटीन सेंचुरी में इंग्लैंड में आया था, स्टीम इंजन की इन्वेंशन के बाद, तब ये वाली Society बनना शुरू हुई थी। यहाँ पर यह हुआ था कि इंडस्ट्रीज़ और फैक्ट्रीज़ वगैरह लगना शुरू हो गई थी। पहले जो काम घरों में छोटे पैमाने पर होता था वही फैक्ट्रीज़ में किया जाने लगा था, लोगों को ज़्यादा रोज़गार मिलने लगा था। यहाँ पे एजुकेशन इंस्टीट्यूट डेवलप हो गया था। यानी यहाँ पर बेसिकली यह हुआ था कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया तो इंडस्ट्रीज़ लगना शुरू हो गई थी, फैक्ट्रीज़ और मशीनरी ने काम संभाल लिया था। पहले जो काम छोटे पैमाने पर घरों वगैरह में किया जाता था। इसके अलावा इंडस्ट्रियल सोसाइटीज़ की वजह से जो है हमारी एग्रीकल्चर में काफ़ी चेंज आया, क्योंकि मशीनरी वगैरह एडवांस हो गई थी। पहले हल चलाए जाते थे, उसके बाद मशीनरी आ गई, ट्रैक्टर और ये वो, और इनके ज़रिए से फिर काम होना शुरू हो गया। तो इसकी वजह से हमारी एग्रीकल्चरल जो सोसाइटीज़ थी उनमें भी बेहतरी आई थी। तो ये है इंडस्ट्रियल सोसाइटीज़। Then next है post industrial societies. Post industrial societies में एजुकेशन सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट कंसीडर किया जाता है इकोनॉमिक ग्रोथ में। आज का जो दौर है इसे हम डिजिटल वर्ल्ड या डिजिटल एरा भी कहते हैं, तो ये पोस्ट इंडस्ट्रियल का ही दौर है। यहाँ ये वाला जो पोस्ट इंडस्ट्रियल एरा था या सोसाइटीज़ थी, ये कब डेवलप हुई? जब कंप्यूटर की ईजाद हुई, यानी जब टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा एडवांस होना शुरू हो गई थी। यहाँ पर एजुकेशन की बेस पे सोशल क्लासेस बनना स्टार्ट हुई, यानी जिसको मोबाइल फ़ोन यूज़ करना आता है, जो टेक्नोलॉजी को यूज़ करना जानता है, जिसको उस पर महारत है, जिसके पास स्किल्स हैं, उसको समझा जाता है कि ये काम का बंदा है, उसकी सोशल क्लास हाई। और जो लोग नहीं समझ सकते टेक्नोलॉजी को या जिनको यूज़ नहीं करना आता, उनको लो सोशल क्लास में रखा जाता है। आजकल जैसे हम देखें ऑनलाइन बिजनेस चल रहे हैं, इंटरनेट पे ही आपको हर चीज़ मिल जाती है। जैसे अमेज़ोन हो गया, पाकिस्तान में दराज़ हो गया, आपको जो चीज़ चाहिए आप ऑनलाइन ख़रीद सकते हो।
तो यानी आप ऑनलाइन डिजिटली अपने प्रोडक्ट्स को, अपनी सर्विसेज को सेल करना जानते हो। तो ये बेसिकली पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटीज़ हैं जहाँ पर टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा एडवांस हो जाए, जहाँ एजुकेशन में बहुत ज़्यादा तरक्की हो, मतलब एजुकेशन को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाए और जितना भी आपका काम है, जो आप सर्विसेज या जो आप सेल कर रहे हो प्रोडक्ट्स वगैरह, वो आप ऑनलाइन कर सकते हो। जैसे अब ट्रांसपोर्टेशन का देख लें तो क्रीम और उबर वगैरह जो है पाकिस्तान में चल रही है ट्रांसपोर्टेशन के लिए, ये भी एक ऑनलाइन सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। इसके अलावा डिफरेंट ऐप्स हैं जो आपको घर बैठे फ़ूड प्रोवाइड कर देती हैं, जैसे फूड पांडा हो गया। तो ये पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटीज़ हैं जहाँ टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा एडवांस हो गई हो। नेक्स्ट ये देख लेते हैं, थोड़ी सी समरी है जहाँ पर एक एक लाइन में इन सारी जो सोसाइटीज़ हैं इनको डिफ़ाइन किया गया है। फर्स्ट, हंटिंग और गैदरिंग Society, ऐसी Society जहाँ पर लोगों का गुज़र बसर फ्रूट्स, वेजिटेबल्स और जानवरों को हंट करके हो, यानी यहाँ पे लोग जानवरों का शिकार करते हों और फ्रूट्स और वेजिटेबल्स खा के गुजारा करते हों। सेकंड, हॉर्टिकल्चर में लोगों का सर्वाइवल सिर्फ प्लांट्स को ग्रो करके हो, यानी वो कल्टीवेशन करें प्लांट्स की। थर्ड जो है इसमें food is obtained by raising and taking care of animals, यानी यहाँ पर माल मवेशियों के ज़रिए से जो है वो लोग अपना सर्वाइवल को मुमकिन बनाएं, उनके गोश्त, दूध वगैरह से जो है वो सर्वाइव कर रहे हो, यानी यहाँ पर लोग सिर्फ जो है वो जानवरों की टेक केयर करते हैं, जानवरों को पालते हैं। फोर्थ, एग्रीकल्चरल Society या एग्रेरियन Society, जहाँ पर हम फूड को प्रोड्यूस करते हैं और हल चलाकर जानवरों की मदद से या फिर डिफरेंट टूल्स की ईजाद के बाद, और यहाँ पर जो है different crops like maize, corn वगैरह, राइस, इन चीज़ों को भी कल्टीवेट किया जाने लगा था और यहाँ पर ज़्यादा फूड की प्रोडक्शन हुई थी, ना सिर्फ अपने लिए बल्कि दूसरों के लिए भी खुराक को पैदा किया जाने लगा था। Then fifth one is industrial societies, जहाँ पर जो साइंस का एक दौर था, टेक्नोलॉजी आ गई थी और फैक्ट्रीज़ में काम किया जाने लगा था और इसकी वजह से जो है वो एग्रीकल्चरल सोसाइटीज़ भी बेहतर हुई थी या एडवांस हुई थी। नेक्स्ट लास्ट है पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटीज़, जहाँ पर आप जो है वो ऑनलाइन सब कुछ कर सकते हो, जहाँ एजुकेशन को बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती हो, जहाँ बहुत हाई लेवल की टेक्नोलॉजी हो, जहाँ manufacturing based economy service based economy में कन्वर्ट हो जाए सिंपली, उसको हम पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटीज़ बोलते हैं। तो ये था आज का लेक्चर जिसमें हमने discuss किया कुछ टाइप्स ऑफ सोसाइटीज़ को। इसके अलावा हमने इंट्रोडक्शन वगैरह देखा, Society है क्या ये देखा। तो I hope आज का ये लेक्चर आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। So don't forget to subscribe my channel, do like, comment and share this video. Thank you so much.